असलाम अलेकुम विवर्स तो आज हम निकल रहे हैं गाउं के लिए तो आप हम से कनेक्ट रहिएगा तो इंशाला भी हम विलेश्ट के बहुती मज़ेदार उपसरत से विलोग्स और कुकिंग रेसिपित शेयर करेंगे तो आप लोग कमाल साथ कनेक्ट रहिएगा थैंक यू कि थिए तो रास्ते के लिए शूट करेंगे सारा कुछ आप लोग mountains के लिए शूट करेंगे और शेयर करेंगे और लारकाना से शेहरा एन हैं और क्या-क्या हम देखेंगे तो वह भी आप लोग के लिए शेयर करेंगे तो आप संब agreeing ठेक्यू तो वीवर्स अभी हम निकल चुके हैं घर से तो यह है कासिम चोक हिद्राबाद तो अभी हम यहां से पिट्रॉल वगेरा सारा कुछ चेक कराएंगे और कुछ खाने पीने के लिए स्नैक्स वगेरा लेंगे तो इसके बाद फिर हम रवाना होंगे तो वीवर्स अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को प्रेस करना तो बिल्कुल मना बुलिएगा क्योंकि हम आप लोगों के लिए ही इतने मुश्किल और मज़ेदार और पंजाब अगिरा के तो बहुत सारे व्लेज के रूटीन विलोग्स देखे होगे मगर इसी निजादा नहीं है तो हम आप के लिए सिंधी विलोग्स जो है वो त्यायर करेंगे तो सिंधी लाइफ के से होते हैं वहा है का रहन सें खाना पीना और खेत खल्यान रास्ते जो भी होता है वो के साथ है तो आप लोग को हमारे विलोग्स में नजर आएगा तो यह पूरी मेनत हम आप लोग के लिए करेंगे तो इंशाला हम अभी रवाना हो रहे हैं गाउं की तरफ तो लumbling विलोग्स जरूर आप वाच कीजिएगा और प्लीस हमारे विलोग्स हैं पूरे वाच कीजिए ताकि हमारे रणारा है वो कम्प्लीट हो सके तो इस काम में बहुत मेहनत है सर्दियों का मौसम भी है तो हम लोग आप लोगों के लिए ही विलोग्स रेड़ी करेंगे तो आप लोग ज़रूर वाच कीजएगा विलोक जोटी नहीं किया तो जैनल को सब्सक्राइब कोरें तो इंज्जार कीजिए हम हमारे साथ सफर हमारे आँख से देखिए बुरी सिंद को तो हिदराबाद से लाका हाथ तो बीच-बीच में आपको बताऊंगे कि कौन सी जगा है तो प्लीज एंजॉय किजे तो यह है टाम चुरोप पुल दर्या की जो सिंदू दर्या की पुल है यहां से हम जा रहे हैं यह खुबसूरत सा अंग्रेजियों के जमाने का पुल बना हुआ है अल-मंजर भी से कहते हैं तो यहां पर भी हमारा एक विलोग बना हुआ है हमारे चैनल पर मौझू देखिए जो हमने तफसीरी विलोग इस पर बनाया था तो वह भी आप आप आँच कर सकते हैं तो अब करेंगे तो मशाला सिंद के बहुत कुबसरत मनासिर होते हैं रास्ते में जो हम भी रेखते हुए जाते हैं हमारी जो है सफर के बाहने हम पूरी सिंद को देख लेते हैं तो हमें तो बहुत मज़ा आता है अमीदिया आप लोगम को मज़ा हैं हुआ है हुआ है झाल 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 आज तो सिंद्ध के जो पहाड़ है वो कितनी अच्छे तो इस एरिया में आते ही बहुत थंड थोड़ी से ज्यादा में लग रही है तो थंड़ा एलाका है यह बहुत ही और मैंने सुनाया कभी-कभी यहां पर भी इस पार होती है बरफपारी होती है यहां पर भी इसके उपर पह मुझे थोड़ा थोड़ा यादे तो हमने भी ट्रेन में सफर किया हुआ है एदराबाद से लारकाना तक का फिर उसके बाद को चौर यह वेन अगेरा का सिस्ट्रम जब शुरूवा तो फिर हमने ट्रेन में जाना चोड़ दिया क्योंकि ट्रेन में लेट बहुत हो जाता थ मुझे थोड़ा बहुत यादे जब हम छोटे थे अभी अभी भी मुझे ट्रेन में सफर करनेगा बहुश हो के तो मुझे डर बहुत लगता है क्योंकि ट्रेन इसी पतली-पतली रास्तों से चलता है तो यह देखिए यह अंदर अंदर से पहाड़ों से गुजरते हुए ट्रेक रेलिवे ट्रेक जा रहा है तो हम बच्पन में यहाँ से जा चुके हैं सी रास्तों से कि ट्रेन में बहुत टाइम लगता है इसलिए ट्रेन में नहीं जा दे कभी भी तो अपनी गारी में बहुत कम टाइम साड़े-चार गंटे में या फिर ज्याद दे पांच गंटे में हम लारका ना कोई चाते हैं अगर कहीं से रुक-्रुक के जाब भी रहे हैं तो मगर अगर ट्रेन में जाएंगे पिर तो अलाई आफी से हो टाइम लगता है तो ये खुबसुरत पहाड़ी सिल्सिले आँ देख रहे हैं सेवन के पहाड़ी पहाड़ तो ये बहुत खुबसुरत लगते हैं तो में पर फिर आप लोगो को रिक्वेस्ट करूंगी कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें तो इसके बाद इंशाला हम जब गार पहुंचे तो हमने डिनर के सा किया और फिर दूसरा दिन तीसरा चोथा पांच मैं सारे दिन हम हर रोज का विलोग शेयर करेंगे तो अभी में विलोग सिर्फ जो है ट्रेवलिंग का ही शेयर कर रही हूं क्योंकि वहना जो विलोग होता बहुत लंबा हो जाता आप लोग भी बहुर हो जाते तो सिर्फ ट्रेवलिंग का ही आज में अपलोड करूँगी पर फिर इंशाला जो मैं रूटीन है वो शेयर करूँगे तो मैं शाला बहुत अच्छे अच्छे प्लान लेकर आए हैं यहां पर विलोग के आले से यहां पर हम करेंगे लांच प्ला जिए सबस्चे आए हैं शाला जाए यहां जगसा बच्कष्छण disadvantaged किा आए हैं वेलोग करूप appreciateाल कि दिए यहां दिए 흥 हको कि रहे से में ह Germans आपको कर वार में वानि दो जवाक में दो भार कि सखकता यू प्रवाजी गूदय से बिलागatif तो ए Yo तो यह हमने सेवन में लांच किया तो यह बहुत ही खुपसुरत सा सेवन का रेस्टूडेंट है तो लेडीज का अलग से जो है बनावा है साइड और फैमिली हॉल और जैस अलग हैं बहुत ही जब दबस कमफोर्टबल था वाश्रमगेरा साफसुत्रा और आप जब भी ट्रेवल कहें तो यहां पर आप लेंच करें और स्टेक करें बहुत ही जब दबस यह अगर इस तफ़ा में ने देखा कि और ज्यादा हुबसूरत लोगों ने साफसुत्रा मनाना हुआ है तो लेडीज का बिकुल अलग से तो अभी हम सेवन से रवाना हुए फिर अपनी सफर की जाने तो आप यह जो है जो है इन्जॉए कर सकते हैं हुबसूरत से मनाजिर तो सेवन को क्रोस करते हुए और ज्यादा हर्याली नजर आने लगती है और बबूल के धरग तो नेम प्रीस वगएरा यहां पर बहुत ज्यादा आपको नजर आएंगी और जब हम दादू क्रोस करेंगे तो और ज़्यादा हमें हर्याली नजर आएगी और ये कपास की पसल भी है या पर कुछ-कुछ जगों पर और मैंने कुछ जगों पर गन्ये की पसल भी देखी और इसके लावा जो है गेहूं का पसल भी किया वाहे लोगों ने तो ये हम दादू क्रोस कर चुके हैं शायद तो ये जो हर्याली है ये हम एड की तरफ जा रहे हैं तो आप लोगों को ये मैं आप लोगों को ये हमारा विलोग कैसा लगा आपने तो आप कॉमेंट बॉक्स में वता सकते हैं और हमारा आने वाली जो विलोग से वो जरूर वाच कीजिएगा और हमें अपनी दौाओं में याद रखिएगा और हमारी सपोर्ट करती रहिएगा तक बहुत वर वाचिएगा तक आगे तक रिखलर जरूर विडियो को देखिएगा तक बहुत वर वाचिएगा और हमारा वाचिएगा कर दो कर दो कर सकते हैं कर दो ठाने घहीं हो जाने कियो नहादिने कि इदाने टालो हा जालो ही içart झाल झाल झाल